यह है हमारी wall putty की पंचिंग texture. दोस्तों आज हम लोग ये वाली texture कैसे बनाते हैं सीखेंगे। आज की texture बहुत ही धमाकेदार रहने वाली है दोस्तों। आज के बाद आप कभी भी texture बनाओगे ना, अपने आप को कभी भी छोटा महसूस नहीं, एकदम फुर्ती भर दूंगा आपके अंदर। आज मैं बहुत ही शानदार texture होने वाली है। दे, देखो, देखो दोस्तों, यह है हमारी बिरला की wall केयर putty. इसको हमने पानी में बनाई है। देखिए दोस्तों, आगे आगे आज की वीडियो थोड़ी लंबी होगी, लेकिन आपको पूरी वीडियो देखनी है क्योंकि आपको बहुत बड़ी सरप्राइज दूंगा मैं आज की वीडियो में। देखो दोस्तों, इस प्रकार wall putty बना देनी है मिक्सर मशीन के मशीन से। आप चाहो तो हाथ से ही बना सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि आप जब भी wall putty बनाए तो मशीन से ही बनाइए। मशीन से बहुत ही मुलायम रहती है। ये है royal. हम लोग ने wall putty के अंदर एक लीटर royal paint मिलाया है। ये royal paint हम लोग ने इसीलिए मिलाया है कि ये wall केयर putty और भी ज़्यादा मजबूत हो जाए और मुलायम और लचीली बन सके, इसीलिए हमने wall putty के अंदर royal मिलाया है।
ये है ब्लैक स्टेनर।
ये है ब्लैक स्टैनर, ये है ब्लैक स्टैनर हमने wall putty के अंदर मिलाया है। wall putty के अंदर ब्लैक स्टैनर हमने इसलिए मिलाया है कि हमारी texture ग्रे कलर के अंदर आएगी। ये है 12 साल का एक लड़का है, एक छोटा सा लड़का है 12 साल का। इसके हाथों से ही मैं आपके सामने texture बना के लेके आऊँगा दोस्तों। ये ही आज आप लोगों को सिखाएगा texture कैसे बनाई जाती है। इसीलिए मैं शुरुआत में ही बोला था आज की वीडियो बहुत ही धमाकेदार होने वाली है, आपको मोटिवेट कर देगा। ये है गुरुमाला, ये हार्डवेयर की दुकान के अंदर मिलने वाली है साधारण सी गुरुमाला जो मिस्त्री इस्तेमाल करता है। इस प्रकार आपको माल ले लेना है, एक गुरुमाला से दूसरे ऊपर पंच करके आपको सीलिंग में इस तरह से पंच करना है। ये आप दीवार के ऊपर भी ये texture बना सकते हैं, ये सीलिंग में भी आप बना सकते हैं, आप कहीं पे भी बना सकते हैं। देखिए दोस्तों, इस प्रकार आपको इस तरह पंच करते हुए चले जाना है, texture बनते हुए अपने आप ही नजर आएगी। smart texture हमारे चैनल का नाम है। इस चैनल को आप सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट जरूर करना, बेल आइकन जरूर ऑल करना ताकि हमारे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। देखिए ये 12 साल का लड़का है छोटा सा। मैंने यही texture मैंने सैंपल में भी एक बार बनाई थी। तो मैंने साइड पे जब texture बनाने गया तो मैं बाजू में देखा लड़के लोग खेल रहे थे। मैंने बोला कि ये मेरी, मैं अभी texture बनाने जा रहा हूँ, थोड़ा शूटिंग कर लीजिए। ये लड़का क्या बोलता है कि यार मैं ही texture बना देता हूँ, आप शूटिंग करिए, आप मेरे को दिखाइए कैसे texture बनाना है। तो मैंने मैंने पहले भी बहुत बार आप ये बोल चुका हूँ वीडियो के अंदर, texture बनाना मतलब बच्चों का खेल है, texture बनाना मतलब बच्चों का खेल है। तो बहुत सारी ऐसी कमेंट मेरे पे आई कि आप हर बार बोलते हो texture बनाना मतलब बच्चों का खेल है, तो एक बार बच्चों के हाथों से ही बना के texture दिखा दीजिए तो मैं आपको गुरु मानूं। भले भाई आप मुझे गुरु मानो या ना मानो, लेकिन मैंने आपकी चैलेंज स्वीकार किया और आज मैं एक बच्चे से बना हुआ हार्ट की texture लेके आया हूँ। देखिए दोस्तों, इस वीडियो को वायरल कर देना है। पाँच हज़ार मुझे व्यूज़ चाहिए इस texture पे। अगर पाँच हज़ार व्यूज़ आ गए तो मैं ऐसी ही धमाकेदार और वीडियो लाऊंगा। इस बच्चे का मोटिवेशन बढ़ाने के लिए, इस बच्चे का हिम्मत बढ़ाने के लिए आपको पाँच हज़ार व्यूज़ देना ही है, चार हज़ार लाइक देना ही है, कुछ भी हो जाए देना ही है। तो देखिए, आज के बाद आप जब भी texture बनाने जाओगे तो आपको थोड़ी सी भी मुश्किल लगे तो इस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लेना। अगर ये 12 साल का छोटा सा बच्चा ये texture बना सकते हैं तो आप क्यों नहीं बना सकते हैं, आप क्यों नहीं बना सकते। देखिए दोस्तों, texture बनाना मतलब बच्चों का खेल है। अगर ये बच्चा 12 साल का बच्चा texture बना सकते हैं तो दुनिया के अंदर कोई भी बना सकता है, आप भी बना सकते हैं। जो कोई भी वीडियो देख रहा है ये आप texture बना सकते हैं, चाहे आप paintar हो या paintar ना हो, लेकिन इस प्रकार की texture आप बना सकते हैं। देखिए ये 12 साल का लड़का पहले गुरुमाला में माल ले लिया, फिर उसके ऊपर एक गुरुमाला के ऊपर दूसरे गुरुमाला से पंच किया, फिर इस तरह से सीलिंग में पंच करते हुए आगे बढ़ गया। texture अपने आप ही निकल आया। देखिए छोटा सा बच्चा, 12 साल का बच्चा अगर ये texture बना सकते हैं तो आप भी बना सकते हैं। मैंने पहले ही कहा था मैं ये वीडियो में बहुत बड़ा सरप्राइज़ होने वाला है, इसीलिए मैंने ये छोटा सा बच्चा से हाथ से बने हुए texture मैं आपके सामने लाया हूँ। तो इस चैनल को आप लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करा, बना, कर देना और कमेंट में ये ज़रूर बनाना है कि ये छोटे बच्चे से बने हुए texture आपको कैसी लगी। अरे भाई आगे आगे देखिए, वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी लेकिन मैं कुछ भी छुपाऊंगा नहीं, पूरे texture को मैं खोल के रख दूंगा, इस texture को कैसे बनाया जाता है। देखिए दोस्तों, ये हमने बिरला वॉल केयर putty ली है, उसे पानी से बना लिया है। इसके अंदर एक लीटर royal डाला है। royal इसलिए डाला है कि माल थोड़ा मुलायम बन जाए। देखिए इस तरह से माल बनाना है, फिर एक गुरु माला से लेके उसको पंच कर देना है। बस पंच करते हुए आगे बढ़ जाना है, बस texture अपने आप ही बनते हुए नज़र आएगी। देखिए दोस्तों, नज़दीक से दिखाता हूँ कितनी बेहतरीन और कितनी मस्त texture लग रही है। इस प्रकार की texture को आप देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और कमेंट ज़रूर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना। देखिए ये छोटा सा लड़का अगर ये texture बना सकता है तो ये वीडियो देखने वाला हर एक मेंबर बना सकता है। मेरा मकसद ही यही है, मैं हर घर के अंदर texture पहुंचा दूं। आजकल texture का रेट बहुत हाई हो रहा है, इसीलिए ये मेरी वीडियो जो भी मेंबर देखेगा वो अपने आप ही texture बना देगा। हमारे नए कलर paintar के नए दोस्त अगर हमारे चैनल पे जुड़े हैं तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि मैं और आगे आने वाले वीडियो में सरप्राइज वीडियो लेके आऊँगा। दुनिया के अंदर आप वीडियो देख रहे हो, कोई भी फील्ड में काम कर रहे हो, चाहे आप पढ़ाई कर रहे हो, ऑफिस में काम कर, कोई भी दुनिया का काम कर रहा है, आप सबसे बेहतर काम कर सकते हैं। अगर ये इस तरह से छोटा सा लड़का बच्चा अगर ये texture, ऐसी texture निकाल सकता है तो आप दुनिया में कोई भी काम कर रहे हो, कोई भी काम हो, आप बड़ी आसानी से अपना काम बड़ी आसानी से कर सकते हो। देखिए दोस्तों, इस प्रकार आपको ये texture बनानी है। जैसे इस गुरु माला से ये बच्चा कैसे पंच करके लगा रहा है, बस आपको भी इस तरह से लगाते हुए आगे बढ़ जाना है। smart texture हमारे चैनल का नाम है। इस, ये ऐसी ही वीडियो बार-बार देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अमित देशपांडे, देखिए दोस्तों, मैं मोटिवेट इसी गाने को सुन के हो जाता हूँ। अमित देशपांडे एक ऐसे गायक है, खुद ही गीत लिखता है, खुद ही गाता है, खुद ही कंपोज करता है और खुद ही शूट करता है। इतना मुश्किल काम अपनी नौकरी हो, होते हुए भी इस, इस तरह से ये गाने बनाता है। मैं चाहता हूँ इसके गाने एक बार ज़रूर सुने। मेरे जितने भी सब्सक्राइबर है उसको जाके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और इस बेहतरीन गाने सुनते रहना और साइलेंस गाने सुनना, तो आप भी मोटिवेट हो जाओगे। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा एंड स्क्रीन में भी उसकी चैनल लिंक डाल दूंगा, वहां से आप टच करके अमित देशपांडे का गाना सुन सकते हो। देखिए दोस्तों, इस प्रकार texture लगती है। हाँ, मैं वही बता रहा था, अमित देशपांडे बहुत ही बेहतरीन गाना गाते हैं। उसके पास पैसे की कमी के अभाव के कारण फिर भी अच्छा वीडियो बनाते हैं। ये है साठ नंबर का पट्टे वाला पेपर। इसको पट्टे वाला पेपर को इस तरह से हमने इस तरह से घिस दिया है। जैसे ये बच्चा घिस रहा है वैसे वैसे ही आपको भी घिस देना है। ज़्यादा मत घिसना, वरना ज़्यादा घिस दोगे तो ये design ही मिट जाएगी। देखिए दोस्तों, ये बच्चा कितना मेहनत कर रहा है। इस मेहनत को सफल बनाने के लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना है। उसको मोटिवेट बढ़ाने के लिए आपको पाँच हज़ार व्यूज़ देना ही है। भले चाहे आप दो बार वीडियो देखें, लेकिन इस बच्चे का मोटिवेशन बढ़ाने के लिए आपको पाँच हज़ार व्यूज़ देना ही होगा।
अगर पाँच हज़ार व्यूज़ आ गए तो अगली बार इस लड़के का मैं अलग से चैनल लेके आऊँगा। और बहुत आजकल है ना, बहुत सारे चैनल हैक हो रहे हैं, इसीलिए मैं भी सोच रहा हूँ एक अलग से चैनल बना दूँ ताकि मेरा चैनल भी अगर बंद हो जाए तो दूसरे चैनल से जुड़ सकते हैं। ये है royal luxury emulsion eight two double five, eight two double five इसका बेस कोट का नंबर है। आप भी एक कोई भी दुकान जहाँ पे asian paint का माल मिलता हो वहाँ जाके आप इस प्रकार के कलर ले सकते हैं। मैंने पहले ही ग्रे कलर अपना ब्लैक स्टीनर मिला दिया है putty में, इसीलिए मैं एक हाथ मारूंगा तो ही कलर ये बैठ जाएगा। देखिए ये छोटा बच्चा इस तरह से बेस कोट चला रहा है, आप भी चढ़ा सकते हो। देखिए एट टू डबल फाइव ये बेस कोट का नंबर है। इसको हमने पानी की एक बेस कोट को बनाने के लिए, एक लीटर बेस कोट बनाने के लिए हमने उसमें 200 सौ एम एल पानी मिलाया है। फिर हमने इसको ऐसे चढ़ा दिया है, आप भी चढ़ा देना। जैसे ये बच्चा, छोटा बच्चा कैसे ये बेस कोट लगा रहा है, आप भी इस प्रकार लगा सकते हैं। चाहे तो आप लीला, पीला, हरा कोई भी अपना मनपसंद कलर ले सकते हैं, यही नहीं लेना है, आप अपने मनपसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं। मैंने उसको ग्रे कलर में रखा है। यही से यही texture मैंने पहले सैंपल में बनाई थी और ब्लैक बेस कोट रखा था और कॉपर का उसको मैंने टॉप कोट दिया था। अगर आप वो देना चाहे तो, देखना चाहे तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वो भी आप texture देख सकते हो और बना सकते हैं। देखिए ये छोटा सा बच्चा कितनी बेहतरीन texture बना रहा है। इसको मेहनत को सफल करने के लिए आपको इस चैनल को लाइक कमेंट ज़रूर करना और कमेंट में ज़रूर बनाना इस बच्चे के हाथों से बने हुई texture आपको कैसी लगी। ये इसी texture देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन ज़रूर ऑल करें ताकि हम जब भी, भी नई वीडियो डालें तो आपके पास नोटिफिकेशन इस वीडियो की पहुंच जाए। देखिए दोस्तों कैसी लग रही है। देखिए ये है royal play मेटालिक गोल्ड, ये है royal play का कॉपर, कॉपर कलर में है ये, ये texture हम कॉपर में बनाने के लिए royal play कॉपर। देखिए ये बच्चा किस तरह प्रकार निकाल रहा है, इसको ढक्कन में इस तरह से आपको भी निकाल देना है। फिर इसमें एक बूंद भी पानी नहीं मिलाना है, बस ऐसे ही एक पंच लेना है, उसको गीला कर देना है, फिर उसको निचोड़ देना है, फिर वही पंच करके आप उसको texture बना सकते हैं। ये वही पंच है जो गाड़ियों की सीट में इस्तेमाल होता है, तकिए में इस्तेमाल होता है, सोफे के सीट में इस्तेमाल होता है, ये वही पंच है। इस साधारण सा पंच को इस तरह से लगाना है, फिर आपको इस तरह से पंच कर देना। देखिए ढक्कन में इस तरह से बच्चे कैसे पंच करते हुए चले जा रहा है, आपको भी इसी प्रकार पंच करते हुए आगे बढ़ जाना है। देखिए दोस्तों, आज ये छोटा बच्चा अगर इतनी बेहतरीन texture बना सकते हैं तो दुनिया का कोई भी इंसान ये बना सकता है। चाहे आप लेडीज़ हो, जेंट्स हो, बच्चा हो, कोई भी texture बना सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैं जब भी texture बनाता हूँ बहुत अच्छी तरह से समझाने की कोशिश करता हूं ताकि आपको जब भी texture बनाए तो दिक्कत का सामना ना करना पड़े। इसीलिए जब भी मैं वीडियो बनाता हूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती है और कुछ लोग लंबी वीडियो देखते नहीं हैं, इसीलिए। लेकिन क्या करूं, जब भी मैं वीडियो बनाता हूं अच्छी तरह से समझाता नहीं हूं ना, तो मेरे को वीडियो बनाने में मज़ा भी नहीं आता है। इसीलिए अच्छी तरह से समझाने जाता हूँ, इसीलिए थोड़ी वीडियो लंबी बन जाती है। लेकिन आप अगर छोटी वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताना। लेकिन छोटी वीडियो से हमारे नए paintar भाई लोग अच्छी तरह सीख नहीं पाते, इसीलिए मैं अच्छी तरह समझा के लंबी वीडियो बनाता हूँ। अगर आप छोटी वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताना, आपके लिए एक अलग से छोटी वीडियो बना दिया करूँगा। जैसे प्रोफेशनल paintar है, मेरी छोटी वीडियो एक बार देख ली तो अच्छी तरह से texture बना पाएंगे। जो नए paintar भाई लोग हैं, जो paintar नहीं भी है, वो बड़ी वीडियो देख के एक बार बड़ी वीडियो देख ली तो आसानी से texture बना सकते हैं। देखिए इस तरह से लुक आता है इस texture का। इसके ऊपर हमने एक टचवुड मारोगे तो और भी बेहतरीन लगेगा। देखिए दोस्तों, इस तरह से texture बनाई हमने। आप चाहो तो आप भी ये ऐसी texture बना सकते हैं। देखिए, सब्सक्राइब करें माई चैनल को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ऐसी बेहतरीन वीडियो देखने के लिए। मैंने इस वीडियो को बनाने के लिए बहुत मेहनत की है, ये बच्चे लोग को मैंने सिखाया है, तब जाके ऐसी texture बनी है। तो आप भी इसी texture बनाइए और अपना नाम कमाइए। देखिए दोस्तों, इस प्रकार texture लग रही है, इस प्रकार आप texture बना सकते हैं। ये है asian paint का टचवुड, ये है asian paint का टचवुड हमने ले लिया है। एक लीटर टचवुड के अंदर हमने 200 ml तक टर्पेंटाइन मिलाया है। देखिए ये टर्पेंटाइन मिला है, फिर अच्छी तरह से हिला दिया है, फिर हमने इस texture पे अप्लाई किया है। टचवुड लगाने से ये फ़ायदा होगा कि texture थोड़ी चमकदार हो जाएगी, उस पर पॉलिश आ जाएगा और उस पर धूल मिट्टी कभी बैठ ही नहीं पाए, कभी धूल मिट्टी टिक ही नहीं पाएगा। देखिए दोस्तों, इस प्रकार टचवुड को लगा देना है। जैसे ये छोटा बच्चा लगा रहा है, उसका हौसला अफजाई करने के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करना और बच्चे की तारीफ़ में दो शब्द ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो देख के कैसी लगी, ज़रूर बताना मेरे दोस्तों। और मैंने एक चैनल में एक अपने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा, अमित देश पांडे की चैनल है, वो खुद ही गाना बनाता है, खुद ही गाता है, खुद ही कंपोज करता है। पैसे की अभाव होने के कारण फिर भी अच्छा वो गाना बनाता है। उसको देखो और उसको कमेंट में ज़रूर बताना कि उसका गाना कैसा लगा। देखिए दोस्तों, ये टचवुड लग जाने के बाद इस तरीके से texture लग रही है, बड़ी चमकदार, बड़ी बेहतरीन लग रही है। देखिए, इसी texture सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर ऑल करें, ताकि हाँ जब भी हम नई वीडियो डालें तो सीधी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। देखिए दोस्तों, ऐसी texture कोई भी बना सकता है। ये texture मैंने wall putty में बनाई है, बहुत ही सस्ती पड़ती है। और ऐसी ही texture बनाने के लिए कंपनी वाले ने माल बनाया है एपेक्स क्रैटेक्स। हमने एपेक्स क्रैटेक्स माल नहीं लिया है और हमने ये माल wall putty के अंदर बनाया, बिरला wall putty के अंदर बनाया। चाहे तो आप asian की wall putty ले सकते हैं, चाहे तो आप जेके की wall putty ले सकते हैं, आप कोई भी putty इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अंदर हमने एक लीटर royal कलर मिलाया है, चाहे तो आप नहीं भी मिला सकते। अगर royal play कलर हमने मिलाया तो थोड़ी माल थोड़ी और मुलायम हो गई और texture बनाने में और थोड़ी आसानी पड़ गई। देखिए दोस्तों, इस प्रकार आपको भी texture बनाना है और नाम कमाना है। किधर भी आप कोई भी पार्टी के यहाँ पे ऐसी texture बनाओगे तो मालिक भी खुश, आप भी खुश और पूरे हॉल का लुक ही चेंज हो जाएगा। हर एक मेंबर अपने घर के अंदर रहते हैं और वो भी उसकी एक ख्वाहिश होती है क्या मैं अपने रूम के अंदर, हॉल के अंदर texture बनाऊं, तो मेरी वीडियो देख के आप बना सकते हैं। देखिए फाइनल होने के बाद कितनी बेहतरीन लग रही है, उसका कमेंट में ज़रूर बनाना बताना दोस्तों आपको ये texture कैसी लगी। देखिए इस प्रकार ये वाली texture की वीडियो भी मैं आपके सामने लेके आऊँगा। देखिए दोस्तों, फाइनल होने के बाद कितनी बेहतरीन और कितनी मस्त लग रही है। इसी ऐसे ही texture देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कर, करें। और बच्चा का हौसला बढ़ाने के लिए कमेंट में दो शब्द ज़रूर डालें, दो शब्द ज़रूर लिखे कि ये texture देखने के बाद आपको कैसे लगी, ऐसी texture क्या आप अपने घर में बनाएंगे, texture बनाएंगे तो ज़रूर कमेंट में ज़रूर लिखना दो शब्द बच्चे की तारीफ़ में।
सब्सक्राइब माय चैनल हमारा हौसला बढ़ाने के लिए। ऐसी वीडियो, लंबी लंबी वीडियो है, लेकिन क्या करें दोस्तों, अच्छी तरह से समझाने के चक्कर में मैं लंबी वीडियो, मेरी लंबी वीडियो हो जाती है। मेरा समझाने का तरीका आपको कैसा लगा ये कमेंट में ज़रूर बताना। हमारे चैनल को लाइक और कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करना और अपने माता पिता की सेवा हमेशा करना और उसको माता पिता की सेवा हमेशा करते रहना मेरे दोस्तों।